ब्रेक के बाद कारिक्रव में एक बार फिट से आपका स्वागत है ब्रेक से पहले सूरच जी के साथ बात करेते हैं अप सीधे राकेश कुछ कहना चारेते हैं राकेश में आपके पास आ रहा हूं और फिर मैं एक बार वापस निश्चित रूप से बड़ी दुर्भाग्य पुन बात है कि मैंने देखा कि आपके चैनल में इनके शिक्षा मंतरी ने कहा कि हम चाहते हैं कि कौन अच्छा है कौन बुरा है जब भी भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनती है तो ये दिखाया जाता है जानबूर के कि अकब चाहिए आखिर ऐसे मुद्दों पर हमें यह सोचना चाहिए कि आखिर देश क्या चाहता है इस देश की जनता क्या चाहती है इसके लिए prone चाहिए और जो मेश्चित रूप से पास इस लthen रोटरा हूं की बहुत सारी चर्चा हुई है मैं एक अगर नहीं पड़ेंगे तो क्या विब्दा आन पड़ेगी लेकिन फादर ओफिस्ट्री जिने का जाता है हेरोडोर्टस हेरोडोर्टस ने जो पुष्टक लिखी थी वह इसलिए लिखा गया था कि युनानी राज्य थे और परश्या उनके बीच में युद्ध होता रहता और बार बार ये युनानी राज्य पराजीत होते थे परश्या शे तब उन्होंने इतियास लिखा कि ये पराज्य के कारण क्या है उन्होंने अपनी कमजोरिया लिखी उसमें कि बार बार हमारी पराज्य होने के कारण क्या है ताकि आगे जो युद्ध होगा उसमें हम इन कम जोरियों को दूर कर सके तो इतिहास का जो उद्देश्य है वो यहीं है कि फूचर के लिए डारेक्शन मिल सके दोबार इन गलतियों को दोराय नहीं जा सके और इतिहास इवर जो डॉक्टर के पास जाएंगे तो वो भी सबसे पहले रोगी का इतिहास पूछता कि आपको इतिहास का काम यही है कि वह व्यक्ति वह गटना जिसने समाज की दारा को गंभी रूप्षे परिवर्तित किया हो उसमें बदलाव लाया हो उनको उस इतिहास में जगे दी जाती है जहां तक बात है महाना परताप की और अकबर की इसमें कोई डाउट नहीं है कि अकबर का जो एक चरीतर था वो समाविशी चरीतर था धर्म नरपेक्ष थे अकबर सुरुआती दोर में जरूर उनकी एक जो पोलिशी है वो एक धार्मिक संकिरता देखने को मिली लेकिन आम जो उनका एक कॉंटेक्ट था इसी वजह से उन्होंने तीर थीयातर कर आठाना जैजिया आठाना क्योंकि मत्रा में जब गूमने गए तो लोगों ने कहा कि यह राजा अमारा नहीं है यह तो मुशलमानों का राजा है क्योंकि हम तो मत्रा जाते हैं हरीद्वार जाते हैं लोग तो तिर थीयातर के पर टेक्श लगता है अकबर ने का इसको खतम करो अकबर की जमाने के मुल्डा थे उन्होंने बदायूनी बदायूनी ने लिखा कि अकबर हुग मुशलमान है यह नहीं वह तो काफीर बन गया है तो दूसरा अकबर ने जो राजपूत उनकी रान इस तरह के समाविशी चरितर वाले वैक्ति को जनौने जो नोन मुश्लिम्स को भी अपने सामराज का हिस्सेदार बनाया अनूगा मी बना के नहीं रखा तो निश्चेत तोर पे वह मान थे लेकिन महाना परताब भी उतने ही मान थे क्योंकि महाना परताब भी अपने आदर्स अपने सिधानतों के लिए पच्ची साल तक जंगल में भटकते रहे लेकिन फिर भी उन्होंने अपने सिधानत के लिए अपने आदर्स के लिए लड़ाई लड़ी तो निश्चित तूर पे महाराना परताबी मानते लेकिन एक का महान होने का मतलब नहीं है कि दूसरा कम मह यह हैं इकब reduction में जो सवाल पूछ रहा है कि इतियास जरूरी कि इन्हों कहा कि जरूरी है हम पिछली गलतियों से सीखे सबक ले इसलिए जरूरी हैं हम इतियास को लिखने में बी गलतियां करते जा यह सही है और गलतियां और लड़ियों से बहुत पहले होती हुती आए अभी बताया गया कि अंग्रेजों ने भी बहुत सारी गलतियां की और पॉलिटिकली की जान बूच करके की और उनका भी एक उद्देश्य था जो भी हुकुमत आती है जो भी सत्ता में आता है वो अपने उद्देश्यों की पूरती के लिए लेखन का इस्तिमाल जरूर करता सबसे ज्यादा जो दिस्टॉर्शन किया जाता है सबसे ज्यादा जो फैरबदल चलगी जाता है और उसके दूर गामी परिनाम सोच लिया जाते हैं अभी जो चीजे की जा रही है उस imported को जिस ढंग से से रे-डाइट किया जा रहा है उससे आशंका यह है कर एक हमारी नही पीड़ी जो है वो सामपरदाइक वहमनस्ट से लेकर बड़ी हो तो यह इतिहास लेखन जो है इस काम के लिए इस्तिमाल नहीं होना चाहिए बहुत अच्छा शब्द का राजीव जी इस शब्द के साथ आ रहा हूं इतिहास लेखन या इतिहास लिखा जा रहा है या पढ़ा या शाशनी नहीं था कि आपर आकर्मन हुआ ना आकरंता थे ना यह क्यों नहीं लिखा जाना चाहिए जो उन्होंने जिस तरह से यहां पर अत्याचार किये हिंदू बहु बेटियों को लूटा राजीव जी क्या एसा नहीं है कि लिखा जाना चाहिए वह तो इसलिए लेक सबसे बड़ा अधारण दूंगा 1905 में जब अंग्रेजों ने कुटिल चाल चलते हुए भारत बंग बंग के लिए बात की तो हिंदू और मुसल्मानों ने एक साथ अंग्रेजों के वरोत किया और अंग्रेजी सत्ता को जो चुनौती दी वह दोनों ने मिलके एक साथ दी यह बात बिल्कुर सत्ते है लेकिन बाद में क्या किया उन्हीं अंग्रेजों ने कुटिल चाल करके मुसलिम लीग बना के और पाकिस्तान बना दिया जो बंग भंग नहीं कर पाए और जहां हिंदू मुसलिम खड़े होकर उसको नहीं होने दिया 1905 में और सब बंदे मात्र यह समझना चाहिए यह किसने नहीं होने दिया इतिहास की रची विपिन चंद्रागी बात की विपिन चंद्रागी और कितामों को भी पढ़िए उन्होंने कितना पाला इस देश आपको भृष कण करने की कोशिश की क्यों का पहसी को करती करी आतंकारी ख़ारी कहिने की जरूद क्या थी आपती यह है कि अब मैं इनको धॉरा रहा हूं शब्दों का जभर शब्दों से बहस का जवाब बहस से जाति वात इनसी हटके बहस होनी सी पहली बात दूसरी बात में कहा रहा हूं माना प्रता मान थे विदिर ऑठासा राट रोल महान्त क् पेड़ों के लिए पेड़ों के लिए जोत्पुर मोगा मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि पहली बात तो भारत के लिए नहीं लग रहे थे अटल भेरिवाश पे रहे दो साल अजी तीन बार रहे ने चैसाल रहे चैसाल कम नहीं होते लिए तो एक घंटा ची लिए और उस्वल की विदेश्मन्ती ते अटालिस चालिस साल लिखा है आप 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 एक बाद सुनिये मेरे को हमने कित्ता लिखा एक कागज एक इतियास इतियास लिखने के लिए कोई कमीशन कमीशन आज तक क्यों नहीं बना इतने साल आपकी सरकाराई आट-दस साल आपके जोड़ी तकलिफ नहीं ज्यादा हमें इतियास तकलिफ नहीं आपके इतियास हमारा नहीं है वह सही इतियास है वह सही इतियास है वाम पंथ हम भगवा कहते हैं अच्छा बताओ वीवेकानहं हं जी को हमारे आपको भी आपका नहीं वहांन रहें दिखकत वह एकपर को भी मान नहीं मान रहें उन्डिस्टों 1980 से पहले कभी आपको गरीब भी याद नहीं आए ता हूं इतियास मैं भी थोड़ा बहुत जानता हूं गरीब हटाओ पहली बार करंदु को एक छातर होने के नाते मेरे मन में कई पर सवालाइता है कि जिस तरे है का इतियास हम सुनते हैं या पढ़ते हैं अक्सर वो सही है या गलत है इसका फैसला करने से पहले में एक बात जोड़ना चाहूंगा यहां पर कोई भी शिक्षा जो राश्ट्र निर्माण का काम नहीं कर सकती वो शिक्षा किसी भी काम की नहीं है तो ऐसा किसी को पढ़ाना कि कोई महान है या किसी को यह पढ़ाना कि वो महान नहीं है यह जरूरी नहीं है जरूरी यह है कि किस व्यक्ति ने राश्ट निर्माण में योगदान दिया मेरी नजर में कनिश्क भार से है लेकिन कनिश्क ने भारतिय संस्कृति को जिस तरह आगे ले जाने का काम किया प महां नहीं कहने से पहले सिर्फ यह बात सोचूंगा कि उसका राष्ट निर्माण में क्या योगदान है अभी जो आपने करंट टोपिक बताया कि बगत सिंग्ग राजगरु चंदर शेकर राज़ात के बारे में का गया किने रिवोलुशनरी टेर्रिस्ट का जा रहा है आतंकवादी का जा रहा है यह बेहत गलत है यह वह व्यक्ति थे जिन्होंने राष्ट निर्माण राष्ट चेतना का काम किया था हम विचारों से बने अभी आप आपने जो कहा है उसके बाद मैं वापस आउंगा आगे की तरफ आ हम राष्ट निर्मारह की बात करते हैं तो हमें इन तत्यों को बहुत परेर चोड़ना होगा कि वो रिवोलूशनरी टेर्रिस्ट थे आज हम यह मानना होगा कि वो राष्ट निर्माण में अग्रणी भूमीका में थे चैं कर्ट हम उनके विचारों में योगदान था इसलिए दोनों मेरे लिए महान है चलिए सीधे और कोई पीछे से कुछ कहना चाहरा था चलिए हरितवाल जी दुवार आ रहा हूं आपने बड़ा विरोध किया था शुरुवार में कि यह लिखा है तो बहुत गरत लिखा है 1922 से लेके और क्रुजद कर सिधdle कॉंग्रेस में आपसी बातचीत में भी ऐसे लोगों को जो गोलियां चलाते थे जो हिन्सा करते थे उन्हें आतंकवादी कहा जाता था आप दागत आप exposure कांवार चाहिसे बात कहीं जिसका हमरा निर्मान में है उन यह कहा कि बाई जुआ पेर लगने चाहिए पानी की वेवस्ता होनी चाहिए राश्ट निर्मान के साथ सामाजिक निर्मान और जंगे शस्टी निर्मान की बात करी उनको किसी ने महान नहीं का यह भी बड़ा ही नहीं करते हैं पटेल की करेंगे मैं आप यह कह रहा हूं इसमें कुछ नहीं होना चीए इसके नहीं होना चीए अब यह जैपूर के तियास से मिर्जा इसमाइल को भी हटा देंगे कि अच्छो लायो मैं सूरी ऊंट और नाम नियास बाग की चर्गयों चारियों कूट बाग विध्वन्स का डाला यह कभी ने कहा था अच्छा ध्यानो इकवासाब को ध्यानो यह बात भी इनके लिए लेकिन चौंकि वो कंस्रेटिव आदमी थे अब वही मिर्जा इसमाहि लेकिन ऐसे सेखडों ख्रांतिकारियों की बात कर रहा अगर किसी नों शब्दों का प्रयोक करा इतियास के नर तो उनको ठीक कर देना चाहिए लेकिन इतिहास इतिहास इसलिए ज़रूरी है कि नई पीडी का निर्मान होगा और उस पीडी का जिसे मजबूत पीडी बनाना चाहते हैं लेकिन दिक्कत यह है कि फिर हम इतिहास के निर्मान में जाएंगे तो राजनेतिक हस्तक्षे नहीं मैं आपने जो बीचे बात आई थी जो वास्तविकता है तथ्यों से संग है जो तथ्ये हैं वास्तव में उसके लेके इतिहास की रचन जब हम अपने महापूरुशों को सही धंग से पढ़ाएंगे उनको सही धंग से इस्थान देंगे तो अभी पढ़ने वाले युवक उनके मन में प्रेड़ना आएगी उनके मन में एक गौरव का भान होगा कि हमारे पुर्खे ऐसे थे और इसलिए इतिहास एक स्वतंत्र कमिशन के माध्यम से बराना चाहिए लिखाना हो आपके पास नई पीड़ी को गौरव का भान हो इतिहास का सही ध्यान हो इस पर हम ब्रेक के बाद लोटेंगे और सब के सुझाओ लेंगे कि आखिर कैसे ये सब हो अभी लेते हैं प्रेक झाल